नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman education hub में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं न्यू फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो चुका है फर्स्ट April 2024 से और जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर 23-24 है वो फिनिश हो चुका है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 24 को। तो अकाउंट की फाइनलाइजेशन एंट्री कैसे करनी है प्रीवियस ईयर के लिए मैंने आपको ऑलरेडी वीडियोस अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक वॉच नहीं किया है तो आप वीडियो को जाके वॉच कर सकते हैं। Accounting finalisation entry video by Suman education hub, इस तरीके से आपको सर्च कर लेना है, मेरी वीडियोस मिल जाएंगी और आप अपने अकाउंट को फाइनल कर सकते हैं। अब चलिए, जैसे कि न्यू फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो गया है फर्स्ट April 24 से, तो किन किन बातों का आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको ध्यान में रखते हुए अपने Accounting के वर्क को कंटिन्यू करना है। तो कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले आप जो इनवाइस, इनवाइसिंग करते हैं तो उसका आपको सीरीज़ जो है वो न्यू रखना है, यानी कि जो इनवाइस नंबर होता है आपको वन से स्टार्ट करना है। तो इनवाइस का जो फॉर्मेट है वो आप अपने अकॉर्डिंग अपने कंपनी का नेम ले सकते हैं, फाइनेंशियल ईयर यूज़ कर सकते हैं 24-25। एक यूनिस, यूनिक सा आपको फॉर्मेट बनाना है इनवाइस का और उसी फॉर्म, फॉर्मेट को लेके आपको चलते रहना है। तो काफ़ी सारे लोग जो हैं वो मैनुअल इनवाइस बनाते हैं, तो वो इनवाइस की जो, अ, कॉपी है, जो बुक है, वो प्रिंट करवा लेते हैं। तो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक अगर आपके पुराने इनवाइस की बुक जो है वो, अ, फिनिश नहीं हुए हैं, काफ़ी सारे बुक्स अगर बचे हैं, तो आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि क्या अब वो सारे वेस्ट हो जाएंगे। तो नहीं, वो वेस्ट नहीं होंगे। अगर आप चाहें तो उसी इनवाइस को कंटिन्यू कर सकते हैं, बट एज़ पर रूल 46 के अकॉर्डिंग आपको न्यू ईयर से न्यू सीरीज स्टार्ट करना होता है। तो आप चाहें तो जो आपका बुक्स बच गया है और उस पर जो सीरियल नंबर है इनवाइस का, आप उसको मार्कर से, अ, मार्क, मार्कर से, अ, स्क्वायर बना दीजिए और उसके एंड में आप चाहें तो मैनुअली इनवाइस नंबर लिख के और मैनुअली इनवाइस को कंटिन्यू कर सकते हैं। कैसे आपको इनवाइस, अ, का जो, अ, Tally Prime अगर सॉफ्टवेयर आप यूज़ करते हैं या फिर आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं Accounting के लिए, तो कैसे आपको उसमें, अ, जो इनवाइस की फॉर्मेटिंग है वो कैसे सेट करनी है, ये मैं आपको इस नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो इसके बाद वाली जो वीडियो आएगी उसमें आप देख सकते हैं मैं आपको Tally Prime में कैसे इनवाइस की फॉर्मेटिंग को सेट करना है ईयर के स्टार्टिंग में, वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो उस वीडियो को वॉच करके आप देख सकते हैं। सेकेंड पॉइंट है, मैंने यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट सारी चीज़ें नोट करके रखी हुई हैं। सेकेंड पॉइंट ये है, जैसे ही न्यू ईयर स्टार्ट हो रहा है तो जो भी आप खर्चे करते हैं तो स्टार्टिंग से डे वन से ही आपके, आपको अपने अकाउंट को मेंटेन करना है। जैसे कि सपोज़ कीजिए आप स्टार्टिंग में आपके पास कोई इनवाइस आया है, खर्चे का बिल आया है, तो सबसे पहले आपको उसको देखना है कि अगर कोई ऐसा खर्चा है।
कोई ऐसी सर्विस है जो कि आपने कैश में ली है, कोई ऐसा खर्चा है जो कि आपने बुक किया है जो कि टीडीएस के अंडर में फॉल होता है, अगर वो खर्चा टीडीएस के अंडर में फॉल होता है तो उसके ऊपर आपको टीडीएस बुक करना है और उसका चालान पे करना है। सपोज़ कीजिए सपोज़ कीजिए कि आप अपने ऑफिस में आ, कोई भी रिपेयर एंड मेंटेनेंस का वर्क करवाते हैं या फिर आप ऑफिस शिफ्ट कर रहे हैं और उसका आ, कुछ भी मेंटेनेंस कराते हैं आप, तो वो अंडर 194 सी सेक्शन में आता है, जिसमें कि आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे सपोज़ कीजिए आपने अपने ऑफिस में इलेक्ट्रिशियन का वर्क करवाया है और या फिर आपने प्लम्बर का वर्क करवाया है, कोई भी ऐसा वर्क करवाया है जो कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे आपने करवाया है, तो वो 194 सी के अंडर में फॉल होता है। तो ये ऐसे खर्चे होते हैं जिसमें कि आपको टीडीएस बुक करना होता है। सपोज़ कीजिए कोई लीगल एंड प्रोफेशनल सर्विसेज आप ले रहे हैं तो उस पर भी आपको टीडीएस बुक करना है। तो आपको ध्यान देना है जो भी आप खर्चे करेंगे न्यू ईयर के स्टार्टिंग से ही आपको सारी चीज़ें ध्यान देनी है कि कोई भी अगर एक्सपेंसेस आप कर रहे हैं जो कि टीडीएस के अंडर में फॉल होता है तो उसके ऊपर आपको टीडीएस डिडक्ट करना है। और जब भी आप टीडीएस डिडक्ट करेंगे सामने वाली पार्टी से आपको पैन नंबर ज़रूर लेना है और पैन नंबर लेने के बाद आपको उसको चेक भी करना है कि जो उन्होंने पैन नंबर दिया है उनका स्टेटस जो है वैलिड है या फिर इनवैलिड है। क्योंकि सपोज़ कीजिए किसी से आपने सर्विसेज लिया है, इलेक्ट्रिसिटी का ऑफिस में वर्क करवाया है और उसके ऊपर आपको टीडीएस डिडक्ट करना है, सामने वाली पार्टी जो कॉन्ट्रैक्टर है उन्होंने अपना पैन नंबर दिया और आपने वो लिया और वो पैन नंबर जो है वो इनवैलिड है। तो अगर इनवैलिड पैन नंबर है यानी कि जो पैन नंबर आधार से लिंक नहीं है वो इनवैलिड होता है। अगर ऐसा कोई पैन नंबर है, आ, कैसे आपको स्टेटस चेक करना है तो इस पर भी मैंने पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, आप चेक कर सकते हैं। किसी का भी पैन नंबर, आपके जो भी सप्लायर है फिर किसी का भी पैन नंबर इसका स्टेटस आप चेक कर सकते हैं ऑनलाइन। आपको वीडियो सर्च करना है PAN card status check video by Suman education hub, इस तरीके से आपको वीडियो मिल जाएगी और आप अपने सप्लायर का पैन स्टेटस चेक कर सकते हैं कि वो वैलिड है या फिर इनवैलिड। वैलिड है तो जो भी पर्टिकुलर टैक्स रेट है वो आप उसके ऊपर टीडीएस का डिडक्ट कर सकते हैं। अगर इनवैलिड है तो उसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट आपको टीडीएस डिडक्ट कर लेना है। नेक्स्ट है आरसीएम से रिलेटेड। सपोज़ कीजिए आप कोई ऐसा खर्चा ले रहे हैं, कोई खर्चा ऐसा कर रहे हैं जो कि अंडर आरसीएम के फॉल होता है, तो उसके ऊपर आपको आरसीएम भी बुक करना होता है। सपोज़ कीजिए कि आपने जीटीए की सर्विसेज ली, तो जीटीए की सर्विसेज जो होती है वो उस केस में आरसीएम फॉल होता है और जो रिसिपिएंट होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसके ऊपर आरसीएम बुक करना और गवर्नमेंट को पे करना, बाद में आप उसको क्लेम कर सकते हैं। तो अगर कोई ऐसा खर्चा है, आरसीएम के अंडर में काफ़ी सारी सर्विसेज आती हैं, तो इससे रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाया है, तो आरसीएम वीडियो by Suman education hub. इस तरीके से आप सर्च करेंगे तो वो वाली वीडियो मेरी आपको शो होगी। काफ़ी सारे वीडियोस मैंने आरसीएम से रिलेटेड बनाए हैं कि क्या आरसीएम का मतलब क्या होता है, आरसीएम की एंट्री आपको कैसे करनी है, किन किन लोगों के ऊपर आरसीएम एप्लीकेबल होता है, तो ये सारी वीडियोस मैंने बनाई हैं। वन टू वन आप जाके इसको वॉच कर सकते हैं। तो अगर आपने कोई ऐसा खर्चा किया है जिस पे कि आरसीएम बुक करना है तो आप उसको भूलिएगा नहीं, आरसीएम आपको बुक करना है। अगर आप अपने Accounting के वर्क को प्रॉपरली अच्छे से करना चाहते हैं तो न्यू ईयर स्टार्ट हो गया है। न्यू ईयर स्टार्ट होते ही छोटी-छोटी बातें जो हैं वो आपको ध्यान में रखनी है और इस बातों को ध्यान में रखते हुए आपको अपने काम को कंटिन्यू करना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि कंपोजिशन। अगर किसी पर्सन ने कंपोजिशन लिया हुआ है, स्कीम ऑप्ट किया है और वो रेगुलर में ऑप्ट इन होना चाहता है तो क्या वो कर सकता है? तो यस, अगर किसी ने कंपोजिशन स्कीम लिया हुआ है तो वो रेगुलर स्कीम को कभी भी ऑप्ट कर सकता है। यहाँ पे कोई टाइम लिमिट नहीं है कि अगर आपने कंपोजिशन लिया है तो आप रेगुलर में ईयर के एंड में जा सकते हैं, ऑप्ट इन कर सकते हैं, कभी भी आप कर सकते हैं। गवर्नमेंट को इससे फ़ायदा है, इसलिए गवर्नमेंट ने यहाँ पे कोई भी टाइम लिमिट नहीं रखा है। अगर कंपोजिशन में है, आप रेगुलर में आना चाहते हैं तो गवर्नमेंट को इससे ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स मिलेगा, इसलिए यहाँ पे कोई टाइम लिमिट नहीं है। अगर आप कंपोजिशन है तो कभी भी आप रेगुलर स्कीम को ऑप्ट इन कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये जो छोटी-छोटी बातें, कुछ महत्वपूर्ण बातें जो थी ईयर के स्टार्टिंग में आपको ध्यान रखना है, तो ये मैंने आप लोग के साथ शेयर की है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो दोनों चैनल को सपोर्ट कीजिए। मेरे दो चैनल हैं, एक ये चैनल जो आप देख रहे हैं Suman education hub, सेकेंड मेरा जो चैनल है वो इंग्लिश लैंग्वेज में है, Suman education hub इंग्लिश। वहाँ पे मैं Accounting का वर्क इंग्लिश लैंग्वेज में सिखाती हूँ, तो उस चैनल को भी सपोर्ट कीजिए सो दैट वो चैनल ग्रो हो सके एंड हम मैक्सिमम लोगों तक रीच आउट हो सकें एंड मैक्सिमम लोगों की हेल्प हम कर सकें, क्योंकि हेल्प करने में लैंग्वेज बीच में नहीं आनी चाहिए। इसीलिए इंग्लिश लैंग्वेज में मैंने चैनल को स्टार्ट किया है, जहाँ पे कि मैं इंग्लिश लैंग्वेज में Accounting का वर्क सिखाती हूँ। Thank you for watching, keep watching.